दोस्तों आज हम लोग PVKT स्कूल एप किस तरह से इंस्टाल करना है और कैसे उसे यूच करना है इसके बारे में हम देखेंगे Mission IIS अमरावती महराष्टर इनकी और से जो भी छात्र स्कूल में या कॉलेज में पढ़ रहे हैं वे अपना IIS अधिकारी बनने का मैं बनूँगा IIS यह सपना देख सकते हैं और इसके लिए Mission IIS ने अलग-अलग ऑनलाइन कोर्स को बनाया है इन सभी कोर्स को आप यदि करना चाहते हैं तो आपको आपके मोबाइल में PVKT स्कूल यहां एप Google Play Store से डाउनलोड करके इंस्टाल करना पड़ेगा तो आएए हम देखते हैं PVKT स्कूल एप किस प्रकार से डाउनलोड किया जाए तो सबसे पहले हम लोग हमारे प्ले स्टोर में जाएंगे तो प्ले स्टोर में जांके हमको यहां सर्च करना है तो मैं यहां सर्च में टाइप करूँगा PVKT स्कूल यहां मुझे सर्च करना है और सर्च करने के बाद में मुझे यहां पे एक एप दिखाई दे रही है जिसका नाम है PVKT स्कूल बाई एजुकिट तो यह 40 MB वाली आप है इसको हमको इंस्टाल करना है तो मैं अभी इस आइकॉन पे क्लिक करूँगा तो यहां मेरी PVKT स्कूल आप दिखाई दे रही है और अब मैं यहां पर इंस्टाल बटन पे क्लिक करूँगा तो अभी मेरी जो एप है यह डाउनलोड होना शुरू हो गई है आप जब भी आउनलाइन गूगल प्ले स्टोर से एप डाउनलोड करते हो तो आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि आपके मोबाईल पे यदि वाइफाई इंस्टाल हो तो एप जल्दी इंस्टाल होगा 40 MB का ही सिर्फ मात्र यहाँ एप है और अब यहाँ एप देखे अभी यहाँ इंस्टाल हो चुका है और इंस्टालिंग का मैसेज मुझे यहाँ दिखाई दे रहा है अब यह इंस्टालिंग होने के बाद में हमको यहाँ ओपन बटन दिखाई दे रहा है अब मैं इस ओपन बटन पे प्लिक करूंगा तो यहां मेरी आप अभी ओपन होना शुरू हो गई है इस आप को एक बार शुरू होने के बाद में आपको यहां पे दो आप्शन दिखाई दे रहे है पहला आप्शन है साइन इन और दूसरा आप्शन है रजिस्टर नाउ यदि आप पहले बार आप इ reproize आप को install कर रहे है तो आपको पहले रजिस्टर करना पढ़ेगा तो मैं यहां पर रजिस्टर now पर क्लिक करता हूं तो मेरा रजिस्टेशन का स्क्रीन यहां आ गया अब यहां मैं मेरा नाम टाइप करूँगा जैसा कि मैं अभी यहां टाइप कर रहा हूँ P.R.A.V.I.N और मेरा लास्ट नेम K.H.A.N.D.V.E नाम कर दिया मैंने यहां पे मुझे मेरा मोबाइल नंबर यहां मैं दाल रहा हूँ यह मारा मोबाइल है जो मोबाइल पर हम लोग इस्टाल कर रहे है तो 225-0709 यह नंबर मैंने दाल दिया और यहां मुझे मेरा इमेल एड्रेस देना है अब यह इमेल आड्रेस मैं यहां पर देने वाला हूँ यहां दूसरा कोई भी इमेल आड्रेस जो आपका working इमेल आड्रेस हो तो यहां पर पास्वर्ड हम को टाइप करना है यह password हमको एकदम simple रखना है जिसके अंदर कोई special character वगरे आप use मत कीजिए तो हम लोग यहाँ पे मैं मेरा simple password यहाँ दूँगा P-R-A-V-I-N-1-2-3 तो मैंने simple मेरा password रख दिया small letters में रखा सभी चीजे P-R-A-V-I-N-1-2-3 अब यह password आपको याद रखना है ताकि यह password हमको बाद में app शुरू करने के लिए भी लगने वाला है और अब मैं यहाँ पर next बटन पे click करूँगा तो मेरा यहाँ पर registration की process शुरू हो गई है और अब मुझे यहाँ पर OTP का screen दिखाई दे रहा है अब मुझे यहाँ पर OTP आएगा वह OTP मुझे यहाँ से देखना है और वह OTP मुझे यहाँ पर type करना पड़ेगा तो मैं अभी मेरा OTP के लिए यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि OTP यह आगया है मेरे पास OTP और यह OTP जो है मेरा 9170 तो यह OTP मैं अभी यहाँ पर 9170 यह OTP मैंने यहाँ प्लेस कर दिया और मैंने next कर दिया यहाँ पर तो OTP प्लेस करने के बाद में यहाँ लिखके आ गया मेरा registration successfully और मेरा registration हो गया है अब मैं यहाँ पर log in का बटन मुझे दिखाई दे रहा यहाँ पर नीचे तो मैं अभी यह login बटन पर click करूँगा अब login से मैं फिर से मेरे screen पर आ गया हूँ और अब मैं यहाँ पर login कर सकता हूँ तो मैं यहाँ पर sign in पर click करूँगा और मेरा user id जो है अब user id में आपका mobile number आपको यहाँ दालना है तो मेरा user id में mobile number दालूँगा बैसी पंचातर बैसी जिरो सेवन जिरो नाइन और password में मैंने जो password दाला था पी आर ए वी आई एन वन टू थ्री यहाँ ध्यान रखना है कि आपका user id ने mobile number है और password आपने जो दाला था उसको आपको दालना है तो आप यहाँ पर login हो जाएंगे तो अब यहाँ पर login बटन को प्रेस किया मैंने तो मेरी app अभी install हो गई है और मैं sign in हो गया हूँ अब यह शुरू में आपको यहाँ पर जो कुछ screen दिखाई दे रहा है यहाँ पर आपको discipline select करना है तो generally मैं यहाँ पर general all stream चार select stream दिख रहे है तो मैं general वाला ही select करूँगा तो general stream को select किया मैंने फिर यहाँ पर मैं गया next पे next जाने के बाद में मुझे यहाँ पर तीन course दिखाई दे रहे है general stream के अंदर तो उसमें मुझे NCRT for UPSC MPSC course यदि यह लेना है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा super 60 करना है तो पहला वाला लूँगा competitive exam reduce लेना है तो दुसरा वाला लूँगा अभी मुझे तीसरा करना है तो मैं NCRT for UPSC MPSC यह तीसरे वाले पर select करूँगा और next करूँगा यहाँ तो अभी मेरा यह course का मेरा app install हो गया है और मैं पहले screen पर आ गया हूँ और अब मुझे यहाँ पर जो course है मेरा यहाँ पर recommended course क्योंकि मैंने NCRT select किया था तो वो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है यदि यह निहाँ दिखाई भी नहीं देता है तो अब यह app में जाने के बाद में आप अलग-अलग test है doubt forum है लायू classes है daily news है quiz है यह सारी चीज़े देख सकते हो यहाँ पर PVKT school की gallery भी दिया है जिसके अंदर आपको 2-3 वीडियो आपको अलग से मिलेंगे यहाँ पर PVKT का introduction then super 60 gold medal course में क्या है उसके बारे में वीडियो आप देख सकते हो यहाँ पर और यहाँ पर goal setting का वीड यहाँ पर store पर मैं click करूंगा तो store पर मैं गया और यहाँ पर store में मुझे यह store दिखाई दे रहा है और अब मुझे यहाँ पर category दिखाई दे रही है तो सबसे पहले तो मैं category में यहाँ पर general all stream पर click करूंगा click करने के बाद में फिर यहाँ पर आपको दो-तिन नाम नीचे दिखाई देंगे classes में यदि यह निखाई दिखाई नहीं देते है तो आपको इसको scroll कर सकते हो आप इसको और यहाँ पर मैं तीसरी category जो है NCRT for UPSC, MPSC मैं इसको लूँगा तो देखो अभी यह मेरा दोनो अरेंज हो गया यहाँ पर general all stream और यहाँ पर NCRT for UPSC, MPSC exam तो ऐसा आप अलग-अलग combination civil engineering करेंगे तो अलग course दिखेंगे schooling में अलग दिखेंगे teachers में अलग दिखेंगे और जो classes है classes में आपको अभी तीन classes दिख रहे है general all stream में, super 60 है, computer exam rituals है और NCRT है, अभी मने NCRT को select किया, तो यहाँ पर मुझे NCRT का course दिखाई दे रहा है, अब मुझे इस पर click करना है, मैं यहाँ click करूंगा, तो मेरा यह course अभी यहाँ पर दिखना शुरू हो गया, यह मेरा NCRT का course ह उसका description मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, अब यहाँ पर आपको सबसे पहले subject दिखाई दे रहा है, कि कितने subject की हम लोग यहाँ पर पढ़ाई करने वाले इस course में, उसके बाद में यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है demo lectures, यह demo lectures याने यह free courses, free video है, जो आपको without fee भ किया, तो भी आपको demo lecture में जो available video है, वो आप देख सकते हो, और description में आपको description दिखाई देगा, और यहाँ पर requirement में अभी तो कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, मैं subject में जाऊंगा पहले, अभी जो हमारा 10 जून से जो course शुरू आए NCRT का, UPSC, MPSC के लिए, तो उसमें सब से पहला subject हमने शुरू किया है, UPSC Foundation Basic, तो आपको WhatsApp ग्रूप पे message आ रहा होगा कि कौन सा lecture आज देखना है, तो वो lecture आपको पहले Unit 1 में यहाँ मिलेगा, और Unit 1 में तीन lecture दिखाई दे रहा है, मुझे पहला lecture अभी दिखना है, तो मैं overview of the UPSC Basic Course, इस पे मैं यहाँ पर click करू तो अभी यह मेरा course का page open हो गया, यहाँ पे आपको एक video दिया गया है, उसके बाद में यहाँ पर आपको एक quiz भी दिया है, objective question का, और यहाँ पे आपको view PDF कहा है, तो आप यहाँ से PDF notes देख सकते हो, और उसके नीचे आपको यहाँ पे homework दिया है, तो यह lesson के उपर आपको य WhatsApp के group में upload करना है, तो अभी मैं यहाँ पर पहले notes देखूंगा, तो यह notes मैं यहाँ पर click करता हूँ, तो मेरी PDF की notes यहाँ पर दिखेंगी, और यह notes को अभी आप step by step पढ़ सकते हो, यह PPT के format में सारी notes है, और इसको आपको सारा देखना है, यदि आप चाहते हो, तो इसमे तो यह PDF notes जो है, यह आपको यहाँ से पढ़ने के लिए दी गई है, so these are the notes for reading only, तो यहाँ से आप यह read कर सकते हो सारी, अब यह हो गया मेरा notes का पढ़ाई, समझ लो मैंने पूरी notes पढ़ ली, तो notes पढ़ने के बाद में मुझे यहाँ पर back जाना पढ़ेगा, तो यह top arrow है, यहाँ पर मैं back जाता हूँ यहाँ पर, और back जाने के बाद में फिर से मैं page पर आ गया हूँ, अब मुझे यह जो वीडियो है, यह वीडियो मुझे पूरा देखना है, तो मैं play पर click करूँगा, और अब मेरा यह video जो है, यह पूरा landscape mode में दिखना शुरू हो जाएगा, और यह video हमारा शुरू हो गया, अब मैं इसको click करता हूँ, यहाँ पर, तो अब यहाँ पर आपका यह video शुरू हो गया, इसका आवाज आप mobile का बढ़ा सकते हो, तो इस प्रकार से आप video देख सकते हो, मैं अभी यहाँ से बैक में जाओंगा, और बैक में जाने के बाद में वापस आगया, अब मैंने वीडियो पुरा देख लिया, नोड भी मैंने पढ़ ली, अब मैं यहाँ पर quiz दे सकता हूँ, तो मुझे attempt now पर click करना है, तो attempt now पर आपको quiz दिखाई देगा, और जो quiz आभी यहाँ पर देखो, पहला question आगा है, यहाँ पर the term UPSC denotes, तो answer आपको यहाँ से दिले नेचर, तो मुझे यहाँ पर option क्लिक करना है, फिर मैं next करूँगा, फिर इस प्रकार से तीसरा question आगा मेरे पास में, नम्मरा बटन कितने देना है यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर click कर देता हूँ, एक answer और यहाँ पर next करता हूँ, फिर यहाँ पर 4th question आगा मेरे पास में, फ यहाँ पर यह सब्मिट का बटन आ गया, तो मेरा quiz सब्मिट हो गया भी, और यह सब्मिट होने के बाद में आप view result का बटन यहाँ पर आ चुका है, view result के बटन पर आप click करेंगे, तो आपको यहाँ पर आपका score दिखाए देगा, तो आपका score है 4 percentage 80%, आपने 4 question सही solve किये, औ total question 5 थे, correct 4 थे, और incorrect 0 थे, तो आप यहाँ पर देख सकते हो, तो इस प्रकार से आपका यह जो quiz है यह पूरा हो जाएगा, फिर से आप यहाँ से back आ सकते हो, तो फिर से आप इस page पे आ गए, तो इस प्रकार से आपको हर दिन, हर दिन का lecture complete करना है, अब इसके बाद में फिर से हम लोग यहाँ बैक जाएंगे, तो हम लोग unit 1 पे चले गए, फिर यहाँ से हम लोग back गए, तो हम लोग subject में आ गए, और subject से back में आ गए, तो हम लोग यहाँ पर subject के list में आ गए, अब जैसा भी आपको message आएगा, WhatsApp गूरूप पे, उसके हिसाब से, उस subject के अंदर जाके उसमें का जो lesson 1, 2, 3, 4 है, वो हमको देखना है, तो इस प्रकार से कर सकते हो, अब यदि आपको यह course फूल करना है, तो आपको यहाँ पर enroll now button पर click करना पड़ेगा, तो enroll now पर click करने से आप payment gateway पर जाएंगे वाले है, यहाँ पर जैसा कि आप इस course के लिए fees है, 6000 रुपे, औ और आपको दो installment दी गई है, तो यहाँ पर फूल कोर्स जो है, वो एक्टिवेट हो जाएगा, इस प्रकार से हर एक course के अंदर आपको enroll बटन का बटन दिखाई देगा, इसी प्रकार से अभी यहाँ पर हमने general all stream में जो छोटा सा course लाया है, competitive exam rituals, यह 10-20 साल के age group के लिए है, और इसके अंदर सारे topics क्या-क्या दिए गया है, वो भी आपको दिखाई देगा इसके अंदर, तो computer exam के लिए आपको यह 24-25 topic दिए है, इन सब topic पे आपको guidance किया जाएगा, तो उसके आप यहाँ पे कुछ free video भी है, वो demo video भी आप देख सकते हो, और पूरे video देखना है, त इसके बाद में जो next step है, वो है कि जो बच्चे अभी 8-9 वी कक्षा से IIS की तयारी करना चाते है, या फिर किसी भी computer exam के लिए खुद को तयार करना चाते है, तो उनके लिए super 60 foundation course यहाँ है, तो यह super 60 course में हम लोग यह जाएंगे, तो इसके अंदर आपको फिर इसे details दिखे इसके अंदर आपको अठरा topic सिखाए गये है, जैसा कि power positivity कैसी बढ़ाना है, achieving high consciousness कैसा करना है, memory management कैसा करेंगे, brain programming कैसा करेंगे, success psychology क्या है, student role क्या है, फिर effective learning technique क्या है, effective listening कैसा करना है, effective reading कैसे करना है, effective writing skill कैसे develop करना है, notes taking techniques सिखाए गये आपको, problem solving skill, overcoming language problem, optimizing study technique, yoga and exercise for student, meditation for student, food habits for student and goal setting, तो यह अठरा topic जो है किसी भी student को उसका life transform करने के लिए use होने वाले है, किसी भी competitive exam के लिए आपको यदि आपको develop करना है खुद को, तो यह सारे skills आपको लगने वाले है, और आपके जीवन में भी आपको life skill development के लिए यह जो सारे आठरा topics है, यह आपको लगने व कुछ, और बाकी आपको काफी सारे demo lectures हमने यहाँ पर दिये है, तो एक से लेके कुछ-कुछ, एक one, two, three, four, five ऐसे demo lectures आप देखिए, और यदि आपको एक course पसंद आता है, तो आप इसको enroll करके इसका full payment आपको जो online करना पड़ेगा, और वहाँ से आप लोग इस course को कर सकते ह हो, इसी तरह से हमने अभी यहाँ पर civil engineering के लिए एक नया course लाया है, basic digital terrain modeling for contouring for civil engineers, teachers के लिए अभी हमने एक course लाया है, जो है online teaching tools, इसके अंदर कहीं सारे tools दिखाएगा है, तो आशा करता हूं मैं कि आपको यह app और हमारे online courses पसंद आएंगे, और इस तरह से आप लोग, अब प्रछार में और आपने register किया होगा, पैसे paid कियोगे, तो आपका course आपको my course में दिखाएगा, तो the course I higher of my course में अभी आपर कोई मेरा course नहीं कियां, तो मुझे blank दिखाएगा है, यदि purchase किया है, तो आपको my course में दिखाएगा, जैसा कि यह mobile पर आपको दिखाता हूं, कि यहांपे मैंने यह मेरा my courses में क्लिक किया तो my course में मुझे यहां पर तो डिजिरी मोडेलन का course दिखाए दे रहा है यहां पर मेरा आप कोर से canदे लए मुझे my courses में दीखाए दे रहा है तो वो options हम लोग यहां से देखेंगे अभी मैं यहां से back जाता हूँ और यहां option बटन पर मुझे my courses, live classes भी हम लोग यह app के जरिये यहां से लेते हैं और यहां पर test भी है इसके अंदर फिर आपका bookmark कर सकते हो आप किसी course को हमारे facebook page instagram page, youtube channel को like करने के लिए या join करने के लिए आप यहां पर जा सकते हो और काफी सारी जानकारी आपको यहां पर दी गई है तो मैं आशा करता हो कि आप पीवी केटी स्कूल के जरिये यह जो NCRT course for UPSC and MPSC है इसको successfully पूरा करेंगे और इनके अलावा आप competitive exam rituals और super 60 foundation course और यह सारे कोर्स हमके आमारे आप के जरिए कर सकते है तो इस प्रकार से हमने अभी मैं यहां से back निकल के exit हो जाऊंगा तो दो बार back करना है तो I return to my home page तो इस प्रकार से आप पीवी केटी स्कूल आपको इस्तेमाल कीजे और घर बैठे anytime, anywhere, any can enhance their skill and knowledge So मैं प्रोफेसर पीवी खांडवे मैं आप सभी को आपके भविश्य के करियर के लिए शुबकमने देता हूँ और यहां रुकता हूँ Thank you, जय हिन, जय महाराश्ट्र